तो दोस्तों एक बाद ट्रेन की पटरियों के बीच में स्पिन करता हुआ हैमर लगा दिया जाता है ये देखने के लिए कि इंडिया चाइना और पाकिस्तान के अंदर ऐसी कौन से ट्रेन है जो इस हैमर को आसानी से पार कर लेगी वह ट्रेन इस चैलेंज का विनर बन चैना वाले ट्रेन को चैना वाले ट्रेन काफी अच्छे से चल रही होती है लेकिन जैसे ही हैमर कर पंच लगता है ट्रेन पलट जाती है चलो कोई बात नहीं अब बारी आती है इंडिया वाले ट्रेन की उससे पहले दोस्तों आप भी मेरी तरह इंडियान आर्मी के फैन हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाईज तो इंडिया वाली ट्रेन काफी स्पीड से आती है और हैमर पढ़ने के बाद भी ये पलट जाती है इस तरह से इस चैलेंज को कोई भी देश नहीं जीत पाता